नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? इकोनॉमी टॉपिक की बहुत लंबे समय से डिमांड हो रही है कि सर इकोनॉमी पढ़ाइए, इंडियन इकोनॉमी टेकअप करिए, तो मैं इंडियन इकोनॉमी टेकअप कर रहा हूँ। और इकोनॉमी में किसी ओवरऑल बुक को अप्रोच करने से पहले, जैसे कि फॉर एग्जांपल रमेश सिंह की बात हो रही है, तो मैं रमेश सिंह के कंटेंट को भी उठाऊंगा। उसके साथ साथ बाकी आपके एग्जाम्स प्रिपरेशन के पर्सपेक्टिव से बोल लीजिए, नॉलेज के पर्सपेक्टिव से बोल लीजिए, चूंकि मैं सिर्फ एग्जाम पर्पज से नहीं पढ़ाता हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप कुछ सीखो भी। तो ओवरऑल इकोनॉमी की एक अलग सी सीरीज में चलाऊंगा, बट उससे पहले यहाँ पे हम लोग देखेंगे स्टोरी ऑफ विलेज पालमपुर। यहाँ पे मैं क्लास नाइन्थ की NCERT Economics की किताब को शुरू कर रहा हूँ। एक बार NCERT Economics को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे ना, तो इकोनॉमिक्स का हमारा एक सॉलिड बेस तैयार हो जाएगा। और उसके बाद जब आगे के एडवांस टॉपिक पढ़ेंगे इकोनॉमिक्स के, तो थोड़ी आसानी होगी पढ़ने में। तो शुरुआत करते हैं with chapter 1, the story of village Palampur. बहुत ही बेसिक आइडिया दिया गया है इस चैप्टर में दोस्तों। हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को हलवा लगे, बट ठीक है, शुरुआत से शुरू कर रहे हैं तो थोड़ा आसान से शुरू करते हैं और फिर डेंजरस टॉपिक्स में एंट्री मारेंगे। हो सकता है कुछ लोगों के लिए चैप्टर बहुत हलवा है, हो सकता है कुछ लोगों के लिए चैप्टर ट्रिकी हो, समझने में प्रॉब्लम हो, धीरे धीरे वो समझना चाहते हो। ओवरव्यू से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं पर्पस क्या है इस स्टोरी का। पर्पस बस ये है कि जब प्रोडक्शन का प्रोसेस होता है, जब भी किसी चीज को बनाया जाता है, प्रोड्यूस किया जाता है, उस प्रोडक्शन के प्रोसेस में जो पूरी की पूरी सप्लाई चेन है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स इन्वॉल्व होते हैं। उन कंसेप्ट को समझना, और उन कंसेप्ट को समझेंगे हम प्रोडक्शन प्रोसेस एक गांव का समझ के। पालमपुर नाम का एक हाइपोथेटिकल गांव यहाँ पे एज्यूम किया गया है। वैसे तो पालमपुर नाम के बहुत से गांव होंगे इंडिया में, बट यहाँ पे एक हाइपोथेटिकल गांव एज्यूम किया गया है। तो इस गांव में क्या-क्या हो रहा है, कौन-कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है, उसके बेसिस पे इकोनॉमी के बेसिक कंसेप्ट को समझने का यहाँ पे हिसाब है। तो पालमपुर के बारे में बताया जा रहा है कि यहाँ पे फार्मिंग सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है। तो ज़्यादातर लोग जो किसानी करते हैं, खेती बाड़ी करके अपना जीवन यापन करते हैं। पिक्चर 1.1 में आपको विलेज का सीन दिख रहा है, इधर आपको खेत नजर आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये जो सांड है ये खींच रहे हैं इस बैलगाड़ी को, ओके। ट्रैक्टर से सामान लेके जाया जा रहा है, इधर झोपड़पट्टी नजर आ रही है, ठीक है, पेड़ नजर आ रहे हैं। तो ये गांव का एक प्रॉपर सीन है, ठीक है भाई। अगर आप बात करो तो इस पालमपुर नाव के गांव में फार्मिंग के साथ साथ छोटी मोटी और भी एक्टिविटीज हैं, जैसे छोटे मोटे लेवल पे मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है, डेयरी का काम होता है, ट्रांसपोर्ट का काम होता है, छोटे मोटे लेवल पे सब कुछ होता है। फिर भाई ये बोला गया कि इन प्रोडक्शन एक्टिविटीज के लिए बहुत अलग अलग प्रकार के रिसोर्सेज की जरूरत है। बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज की जरूरत है, बहुत सारे मैन मेड रिसोर्सेज की जरूरत है, बहुत सारे ह्यूमन एफर्ट मनी की जरूरत है। नेचुरल रिसोर्सेज कौन कौन से हो सकते हैं? तो भाई आपको जमीन चाहिए, जमीन पे आप खेती बाड़ी करोगे। भाई आपको सूरज की रोशनी चाहिए, उसी से प्लांट्स उगेंगे। आपको पानी चाहिए इरिगेशन के लिए। मैन मेड में आप कह सकते हो कि ह्यूमन मैन पावर चाहिए, आपको सीड्स चाहिए, आपको फर्टिलाइजर्स चाहिए, आपको पैसा चाहिए सीड खरीदने के लिए। एक इंसान जाके जब खेत में हल जोतेगा तो कुछ प्रोड्यूस होगा, तो ह्यूमन एफर्ट चाहिए। तो ये सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व है प्रोडक्शन में, और इन्हीं फैक्टर्स को यहाँ समझने की कोशिश की जा रही है। This is the basic objective of this particular chapter.
अगर इस गांव की बात की जाए पालमपुर की, तो ये जो गांव है वो आसपास के विलेजेस और टाउन्स के साथ वेल कनेक्टेड है। सबसे पास जो विलेज है वो है रायगंज नाम का एक बड़ा विलेज है, केवल तीन किलोमीटर दूर है ये पालमपुर से। तो भाई पालमपुर को रायगंज के साथ जो रोड जोड़ती है, अच्छी सड़क है भाई। तो कहीं ना कहीं आप अगर आप देखो तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, and all weather road connects, मतलब कि एक ऑल वेदर रोड है तो अच्छी रोड होगी, तो चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो चाहे बर्फबारी हो कुछ भी हो। वैसे तो भाई ज़्यादातर हमारा जो हिस्सा है यहाँ पे पालमपुर को एक वेस्टर्न यूपी का अगर गाँव मान ले तो यहाँ पे बर्फबारी होती नहीं है। बर्फबारी या तो हिली स्टेट्स में होगी, और हिली स्टेट्स में भी कहाँ ही होती है आज की ग्लोबल वार्मिंग के ज़माने में, कभी हो गई किस्मत से तो हो गई। बहुत सारे लोग सर्दियों में भागते हैं हिल स्टेशन में कि शायद स्नोफॉल देखने को मिल जाए। मैं भी गया था अभी गैंगटॉक, कुछ नहीं देखने को मिला, बर्फ़ की एक वो नहीं देखने को मिली। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो वेदर रोड है, ये जो पालमपुर नाम का जो गांव है, ये रायगंज के साथ जब कनेक्ट हो रहा है तो रोड अच्छी है, सड़कें अच्छी हैं। ज़्यादातर हमारे गाँव में सड़कें अच्छी नहीं होती हैं, ठीक है ना भाई। फिर रायगंज के आगे एक और जगह है शाहपुर नाम की। फिर यहाँ पे इस गांव से दूसरे गांव तक ले जाने के लिए, यानी पालमपुर से रायगंज तक सामान को ले जाने के लिए बहुत अलग अलग प्रकार के ट्रांसपोर्ट्स भी अवेलेबल हैं। तो आपको बुलक कार्ट्स मिल जाएंगे, ठीक है, बैलगाड़ियाँ मिल जाएंगी, टोंगा मिल जाएंगे, बोगीज मिल जाएंगी, यानी बोगीज वो वुडन कार्ट्स होती हैं जिनको बफेलोस खींचते हैं। और इन सब गाड़ियों पे आपको बहुत अलग अलग प्रकार के प्रोडक्ट्स दिख सकते हैं, जैसे कि हो सकता है गुड़ भरा हुआ हो, ओके, कुछ दूसरी कमोडिटीज हो, चावल हो, गेहूं हो, शुगर हो, कुछ भी हो सकता है। उसके बाद अगर आप बात करो तो केवल बुलक कार्ट्स, टोंगाज और बोगीज अवेलेबल नहीं है, जो मॉडर्न मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है, जैसे कि मोटर व्हीकल्स हो गई, मोटरसाइकिल हो गई, जीप हो गई, ट्रैक्टर हो गए, ट्रक्स हो गए, ये भी मिल जाएंगे। ये जो शहर है आपका पालमपुर नाम का, इसमें साढ़े चार सौ परिवार हैं जो अलग अलग जाति को बिलोंग करती हैं, जिसमें से अस्सी जो फैमिलीज हैं वो अपर कास्ट फैमिलीज हैं। ज़्यादातर जो गांव की ज़मीन है वो इन अपर कास्ट फैमिलीज के पास है। ये जिन घरों घरों में रहते हैं वो घर बहुत बड़े हैं, वो घर ईंटों के बने हुए हैं, प्लास्टर वास्टर हो रखा है, बड़ा एडवांस टाइप का घर है। वहीं पे जो शेड्यूल कास्ट रहते हैं, जिनको आप दलित बोल सकते हो, ठीक है, बोला जाता है पॉपुलरली वैसे, तो ये इस गांव में वन थर्ड पॉपुलेशन फॉर्म करते हैं और कहीं ना कहीं छोटे घरों में रहते हैं, झोपड़पट्टी घरों में रहते हैं। और ये हमारे देश की और हमारे गांव के सिस्टम की एक बहुत बड़ी विडंबना है और ये रियल है। आज की डेट में भी अनफॉर्चुनेटली ये ट्रेंड एग्जिस्ट करता है कि गांव में जो ऊपर जाति के लोग थे उन्होंने सारे रिसोर्सेज को अपने पास कंसंट्रेट कर लिया और सिर्फ जाति के आधार पर, और वो जाति का आधार जिसको खुद ह्यूमंस ने बनाया उसके बेसिस पे आपने कुछ लोगों को साइडलाइन कर दिया, बिना किसी लॉजिक के, बिना किसी रैशनल के। और कहीं ना कहीं जो अपर कास्ट है वो आज भी रूरल इलाकों में बहुत जगहों पे डोमिनेट करती है, और जो सो कॉल्ड लोअर कास्ट है जिनको जबरदस्ती दबा रखा है उनको साइड में ढकेल दिया जाता है। समझ गए आप बात को? तो यहाँ पे क्या दिखाया जा रहा है कि कैसे सोशल इनइक्वालिटी है गांव में, अपर कास्ट के लोगों के पास ज्यादा जमीनें हैं, अच्छे घर हैं, लोअर कास्ट के लोगों को साइड में दबा के रखा गया है। फिर भाई अगर इस गांव की बात की जाए तो इस गांव में इलेक्ट्रिक कनेक्शंस भी दे के रखे गए हैं।
ओके, लोग इस इलेक्ट्रिसिटी से अपने जो खेत हैं उसमें ट्यूबवेल चलाते हैं, उस ट्यूबवेल से वो इरिगेट करते हैं अपने क्रॉप्स को। उसके बाद छोटे मोटे बिजनेसेस चलते हैं। पालमपुर में दो प्राइमरी स्कूल है, एक हाई स्कूल है। यहाँ पे प्राइमरी हेल्थ सेंटर है जिसको सरकार चलाती है, एक प्राइवेट डिस्पेंसरी है जहाँ पे सिख को ट्रीट किया जाता है। कुल मिला के जो पालमपुर का आपको डिस्क्रिप्शन दिया गया है, इसमें अगर जो कास्ट के नाम पे सोशल इनइक्वालिटी थी इसको अगर आप छोड़ दो तो आप देखते हो कि पालमपुर में सब कुछ अच्छा ही अच्छा नजर आ रहा है। तो एक well developed system of roads है, ट्रांसपोर्ट है, इलेक्ट्रिसिटी है, इरिगेशन है, स्कूल है, हेल्थ सेंटर है। ज़्यादातर जो इंडिया के गांव होते हैं ना, वहाँ पे इस तरीके की सुविधाएं हर जगह पे अवेलेबल होती नहीं है। कुछ ही इंडिया में पालमपुर जैसे गांव हैं जहाँ पे सुविधाएं अवेलेबल हैं, और जहाँ सुविधाएं अवेलेबल हैं वहाँ पे भी कास्ट के नाम पे लोगों को सेग्रीगेट किया जाता है। हालांकि यहाँ पे कास्ट की बात हो नहीं रही है तो उस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। आगे बात करते हैं कि भाई ये जो पालमपुर है, अब इसकी मदद से हम लोग अलग-अलग प्रोडक्शन एक्टिविटी को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। विलेजेस में मेन प्रोडक्शन एक्टिविटी होती है फार्मिंग। बहुत सारी और छोटी मोटी नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज होती हैं, जैसे कि किराने की दुकान चलाना, छोटी मोटी मैन्युफैक्चरिंग करना, तो बास्केट वीविंग करना, जूट का सामान काम कर लेना, ट्रांसपोर्ट, शॉपकीपिंग, ये छोटी मोटी चीजें हैं। अब बात करते हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्रोडक्शन की। जब भी हम कुछ प्रोड्यूस करते हैं, हम करते क्यों हैं? हम किसी भी चीज को इसलिए प्रोड्यूस करते हैं क्योंकि वो किसी ना किसी तरीके से हमारे काम की होती है, उससे कोई ना कोई ऐसी गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस हो रही है जिसकी हमें जरूरत है। और कहीं ना कहीं अगर आपको गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन करना है तो उसके लिए चार रिक्वायरमेंट्स की जरूरत है। वो चार रिक्वायरमेंट्स कौन कौन सी हैं? पहली रिक्वायरमेंट देखते हैं लैंड। पहली रिक्वायरमेंट है जमीन की। तो अगर आपको कोई भी गुड प्रोड्यूस करना है तो उसके लिए जमीन तो लगेगी ही लगेगी, और कुछ और नेचुरल रिसोर्सेज लगेंगे, नेचुरल रिसोर्सेज लगेंगे, जैसे कि अगर धानों की पैदावार करनी है तो पानी चाहिए इरिगेशन के लिए, फॉरेस्ट चाहिए पेड़ों के लिए, वो लकड़ियों के लिए, तो लैंड चाहिए मिनरल्स का खनन करने के लिए। अब ये जो पानी है वो बहेगा तो लैंड पे ही ना, जो फॉरेस्ट है वो खड़े तो लैंड पे ही होंगे ना, जो मिनरल्स है उनका खनन आप लैंड के अंदर से ही करोगे ना, तो लैंड बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन में लैंड इस आप कह सकते हो one of the primary source. उसके आगे बात की जाए तो सेकंड रिक्वायरमेंट है किसकी, लेबर की। तो भाई ये वो लोग हैं जो कि इस जमीन पे काम करेंगे, क्योंकि कोई ना कोई तो जमीन पे काम करने वाला भी चाहिए ना। केवल जमीन बंजर पड़ी रहेगी, खाली पड़ी रहेगी तो किस काम की आपकी, कोई काम करेगा। और खासकर जब हाईली एजुकेटेड वर्कर्स काम करेंगे तो भाई चीजें अच्छे से होंगी। ओके, वर्कर्स मैनुअल वर्क भी करते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि कैपिटल के थ्रू वर्क कराया जाता है, उस पर थोड़ी देर में आते हैं। तो भाई एक स्किल्ड वर्कर चाहिए काम करने वाला, अगर एक स्किल्ड वर्कर होगा काम करने वाला तो प्रोडक्शन अच्छे से होगा। तीसरी जो रिक्वायरमेंट है वो है Physical capital की।
मतलब कि प्रोडक्शन के अलग अलग स्टेजेस में अलग अलग प्रकार के अलग अलग वैरायटी के इनपुट्स की जरूरत है। इसको आप बोलते हो फिजिकल capital. यहां पे देखते हैं कि फिजिकल capital में कौन कौन सी चीजें आती हैं। पहली चीज अगर हम बात करें फिजिकल capital में तो क्या आएगी? टूल्स, मशीन्स, बिल्डिंग्स। देखिए टूल्स, मशीन्स, बिल्डिंग्स में बात कर लीजिए तो जो हल होता है ना किसान का, जिससे वो खेत को जोतता है, उसके बाद उसमें बीज भरता है, उसके बाद अपने हंसिए से हार्वेस्टिंग के टाइम पे फल को, ये फसल को काटता है। अब ये प्रिमिटिव तरीके बता रहा हूँ, आज की डेट में सारे मैकेनाइज हो चुकी हैं चीजें। तो ये टूल्स, इन टूल्स की मदद से फार्मर अपना सारा काम करता है एग्रीकल्चर का। आजकल सोफिस्टिकेशन मशीन बन गई है तो हार्वेस्टिंग के लिए अलग, थ्रेशिंग के लिए अलग, हर प्रकार की विनोइंग के लिए अलग, इन सब चीजों के लिए अलग अलग मशीन्स बन गई हैं। फिर ये मशीन्स और जगहों पे इन्वॉल्व होती हैं तो जनरेटर, टरबाइन, कंप्यूटर्स, ये सब मशीन ही तो हैं। तो भाई टूल्स, मशीन्स, बिल्डिंग्स, ये सब फिजिकल capital की रेंज में आते हैं। और खास बात दोस्तों ये कि जो टूल्स, मशीन्स, बिल्डिंग्स है ना, इनको प्रोडक्शन के लिए केवल एक साल नहीं बहुत लंबे सालों तक इस्तेमाल किया जा सकता है, इसलिए इनको आप कह सकते हो फिक्स्ड capital. यहां पे हम लोग फिजिकल capital में अलग अलग प्रकार के capital की बात कर रहे हैं। एक होती है फिक्स्ड capital. फिक्स्ड capital मतलब एक ऐसी बिल्डिंग, एक ऐसी फैक्ट्री जहां पे आपने सारे इक्विपमेंट्स को रख रखा है, तो उसी बिल्डिंग में बहुत लंबे समय तक काम होता रहेगा। फिर मशीनें, अब ऐसा तो है नहीं कि मशीन एक साल या दो साल या पांच साल में खत्म हो जाएंगी, बीस बीस पच्चीस पच्चीस सालों तक भी इस्तेमाल होता है मशीनें का, लंबे समय तक इस्तेमाल होता है टूल्स का। तो भाई ये होता है फिक्स्ड capital, एक ऐसा capital जिसको आप बहुत लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद फिजिकल capital में क्या आता है, तो raw materials and money in hand आता है। देखिए जब भी आपको कुछ प्रोड्यूस करना है तो वहां पे आपको रॉ मटेरियल चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कॉटन का कपड़ा बनाना है, सूती कपड़ा बनाना है, तो भाई उसके लिए कहीं ना कहीं आपको कॉटन यार्न चाहिए, कॉटन फैब्रिक चाहिए, फैब्रिक बनाने के लिए यार्न चाहिए, ठीक है ना। तो भाई तो कॉटन की आप खेती करोगे, खेती करने के बाद जो कॉटन बॉल वर्म्स निकलेंगे उससे यार्न बनाओगे, यार्न से आप फैब्रिक बनाओगे, फैब्रिक से कपड़ा बनेगा। तो रॉ मटेरियल हो गया यार्न यहाँ पे। तो भाई यार्न एक वीवर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी तरीके से कुम्हार जो कि घड़े बनाता था, बनाता है, उसके लिए क्ले बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये हो गया as a type of working capital. Working capital मतलब कि जब आप काम कर रहे हो, जब प्रोडक्शन प्रोसेस चल रहा है, तो उस प्रोडक्शन प्रोसेस के चलते के वक्त जिन चीजों की जरूरत है उस चीज को चलाने के लिए वो रॉ मटेरियल कैटेगरी में आ गए, और खासकर वर्किंग capital कैटेगरी में आ गए। फिक्स्ड capital भी उन चीजों को चलाता है, बट फिक्स्ड capital कंज्यूम नहीं होता है, वो चलता रहता है। वर्किंग capital पूरा का पूरा कंज्यूम है। तो भाई जब आप एक कपड़ा बनाओगे तो वो यार्न खत्म हो जाएगा, वो यार्न फैब्रिक में बदलेगा, फैब्रिक कपड़े में बदलेगा, ठीक है। उसके साथ साथ भाई आपको रनिंग मनी चाहिए, तो आपको वर्कर्स की सैलरी देनी है, मशीन खरीदने के लिए पैसा देना है, कोई मशीन खराब हो गई तो उसके मेंटेनेंस में पैसा देना है, तो भाई आपको मनी भी चाहिए होता है। तो जो रॉ मटेरियल्स और पैसे होते हैं, these are basically working capital, और ये लगातार यूज्ड अप होते रहते हैं प्रोडक्शन में। टूल, मशीन और बिल्डिंग्स जो कि फिक्स्ड capital थे, ये लगातार कंज्यूम नहीं हो रहे थे प्रोसेस में, लेकिन यहां पे रॉ मटेरियल्स और मनी ये लगातार कंज्यूम हो रहे हैं प्रोसेस में।
और एक और एंटरप्राइज यहाँ पे निकल के आता है, फोर्थ रिक्वायरमेंट। हमने अब तक तीन चीजें देखी हैं, तो ये जो चौथी रिक्वायरमेंट है ये क्या है? ये नॉलेज और एंटरप्राइज। देखिए जब भी आप कोई काम करते हो आपके पास उस चीज को करने की ताकत होना चाहिए, दिमाग होना चाहिए और आपके लिए रिस्क उठाने की ताकत होनी चाहिए। तो नॉलेज, मान लीजिए कोई कपड़े की फैक्ट्री डाल रहा है तो कपड़े की फैक्ट्री डालने के लिए जितने भी फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है उसमें पर्सन को एक्सपीरियंस होना चाहिए। अभी सचिन बंसल और बिनी बंसल ने इंडिया में आके फ्लिपकार्ट खोला। फ्लिपकार्ट क्यों खोला? क्योंकि पहले अमेजॉन में काम कर चुके थे, ई कॉमर्स के बारे में उनको सब कुछ पता था, तो ई कॉमर्स के बारे में सब कुछ पता था, उस नॉलेज को वहां पे गेन किया और यहाँ पे आके लगा दिया। उसके लिए एंटरप्राइज पुटअप किया, तो भैया लैंड, लेबर, फिजिकल capital सब कुछ इकट्ठा किया और एक आउटपुट बनाने की कोशिश की और उसमें जो दिमाग लगा वो उन लोगों ने लगाया। और आज की डेट में आप जो ये ह्यूमंस अपना नॉलेज और एक्सपर्टीज लगाते हैं इसको ह्यूमन capital बोला जाता है। और भाई ह्यूमन capital बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देख लीजिए एलन मस्क को, दुनिया के सबसे अमीर आदमी, सबसे बड़ा क्या है उनके पास? Human capital. यहां पे आप देख सकते हैं कि एक इंडस्ट्री में कुछ लोग काम कर रहे हैं, factory with several labourers and machines. अब यहां पे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो कि लैंड, लेबर और फिक्स्ड capital क्या है। तो लेबर बहुत आसानी से नजर आ रहा है कि ये जो लोग काम कर रहे हैं यहाँ पे ये लेबर है। लैंड जिसके जमीन के ऊपर ये सब चीजें बनी हुई है। फिक्स्ड capital में क्या क्या आ जाएगा? तो भाई फिक्स्ड capital में आपके ये मशीनें आ जाएंगी, ओके, जिनके बेसिस पे ये काम चल रहा है इंडस्ट्री में। तो प्रोडक्शन में हमने देखा कि यहाँ पे बहुत प्रकार की चीजों का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, जमीन का, लेबर का, फिजिकल capital का और ह्यूमन capital का। और इन सब चीजों को अगर आप मिला के बोलो तो इनके लिए एक शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। ठीक है ना भाई, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। आगे बात करते हैं।